तो दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं जिसमें कि लोग जानना चाह रहे हैं कि किस तरीके से हम फ़्लाइट का ऑनलाइन टिकट बुक करा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि फ़्लाइट का ऑनलाइन टिकट बुक कराने का सबसे अच्छा तरीका क्या है। तो चलिए देखते हैं। मेरा नाम है अमित और आपका मेरे चैनल में स्वागत है। देखिए, ऑनलाइन टिकट बुक कराने के लिए आप अलग अलग एप्लीकेशन और वेबसाइट यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि आप make my trip website की हेल्प से या उसकी एप्लीकेशन की हेल्प से किस तरीके से टिकट बुक कराएँगे। तो देखिए, सबसे पहले आप make my trip की वेबसाइट को ओपन कर लीजिए। अगर आपने उस पर रजिस्टर नहीं किया हुआ है तो अपने यूज़र आईडी को या अपने मोबाइल नंबर को उस पर रजिस्टर कर लीजिए। और उसके बाद में जब आप मोबाइल पर make my trip की वेबसाइट या ऐप ओपन करते हैं, यहाँ पे अगर आप देखते हैं सामने तो आपको बहुत सारे अलग अलग ऑप्शंस मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले क्लिक करना है फ्लाइट्स पर। तो आपने फ़्लाइट पे क्लिक किया, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तीन ऑप्शंस ऊपर दिख रहे हैं आपको, one way, round trip and multi city. अब ये वन वे का मतलब होता है कि आपको एक जगह से दूसरी जगह पे जाना है और आने का टिकट वापस नहीं करना है। राउंड ट्रिप मतलब अगर आपको आने जाने का टिकट एक साथ बुक करना है तो फ्लाइट्स के अंदर सबसे पहले हम बताते हैं कि किस तरीके से आप वन वे टिकट बुक कराएँगे। वन वे टिकट बुक कराने के लिए सबसे पहले आपको वन वे के अंदर, फ्रॉम के अंदर अपनी उस सिटी को चूज करना है जहाँ से आपको यात्रा स्टार्ट करनी है, तो ट्रैवल स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ वन वे के अंदर आप जा रहे हैं मुंबई से लेकर और पुणे तक, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लूँगा मुंबई और यहाँ पर डेस्टिनेशन में मैं सेलेक्ट करूँगा पुणे। उसके बाद में आपको डिपार्चर डेट, किस डेट को आपको ट्रैवल करना है, जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके पास में अलग अलग डेट्स के ऑप्शंस आ जाते हैं। यहाँ पे आपको हर डेट का अलग अलग फ्लाइट का प्राइस दिख रहा है कि इस डेट को अगर जाएँगे तो कितना प्राइस होगा, इस डेट को कौन सा प्राइस होगा। तो आपको जो भी बेस्ट प्राइस लगता है या तो उसकी प्राइस के अकॉर्डिंग अपनी डेट चूज कर सकते हैं, या आपको अगर अपनी डेट फिक्स कर रखी है तो आप उस डेट पे सेलेक्ट कर लें। जैसे मैंने यहाँ पे इलेवेंथ को चूज किया, इलेवेंथ नवंबर 2020। अब इसके बाद में मुझे देखना है कि कितने Traveller जा रहे हैं, तो यहाँ पर अब मैं ट्रेवलर्स के अंदर चूज कर रहा हूँ एडल्ट में वन, अगर दो लोग होते हैं तो दो लोग यहाँ पे चूज कर सकते हैं। अगर आप चिल्ड्रन और इन्फेंट अगर आपके साथ में हैं तो आप उनके नंबर भी यहाँ से चूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको सर्च करना है। अब इलेवेंथ नवंबर की फ़्लाइट सर्च करेगा ये, और सर्च करने का जो भी ऑप्शंस होंगे, फ़्लाइट नंबर, डेट, टाइम और प्राइस के साथ में सारे ऑप्शंस आपके पास में सामने आते हैं। अब आपको अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से फ़्लाइट चूज करनी है। तो जैसे कि आप यहाँ पे सामने देखेंगे कि अलग अलग आपके ऑप्शंस हैं। इन ऑप्शंस में से आपको अपने लिए बेस्ट ऑप्शन चूज करना है कि जिसमें कि सबसे कम पैसा आपको खर्च करना पड़े और सबसे बढ़िया हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पे फर्स्ट फ़्लाइट चूज करता हूँ इंडिगो की, जो कि सुबह नौ बजकर दस मिनट में मुंबई से चलेगी और पुणे पहुँचेगी वन थर्टी पर, और इसका प्राइस है six thousand two hundred eleven rupees. इसमें बीच में ये दिखा रहा है one stop and four hour twenty minutes. Four hour twenty minutes का मतलब है ट्रैवल टाइम इसमें फोर आवर ट्वेंटी मिनट्स लगेगा, और वन स्टॉप का मतलब है बीच में एक स्टॉपेज आएगा जहाँ पे ये रुक के जाएगी। मतलब मुंबई से पुणे डायरेक्ट नहीं है, बीच में एक स्टॉप है।
इसके बाद में देखिए अभी आपको इस पर सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपको अलग अलग डिटेल्स शो कर रहा है, जैसे कि कैबिन बैगेज सेवन के जी है इसमें अलाउड, तो वो आपके साथ में होगा। कैंसिलेशन फीस के बारे में बता रहा है, three thousand rupees cancellation fees है। डेट चेंज के बारे में बता रहा है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, और अलग अलग तरीके की सारी इन्फॉर्मेशन शो कर रहा है। अब मुझे इस पर क्लिक करने के बाद में सेलेक्ट करना है बुक नाउ पर। जब मैं बुक नाउ पर क्लिक करता हूँ तो ये मुझे उस फ्लाइट की डिटेल्स शो कर रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे कैबिन बैगेज सेवन के जी अलाउ है, चेक इन बैगेज फिफ्टीन के जी तक आप रखते हैं। कैबिन बैगेज होता है जो कि आप फ्लाइट के अंदर रखते हैं अपने साथ में, और चेक इन बैगेज होता है जो कि आपको एयरपोर्ट पर फ्लाइट में अंदर जाने से पहले आपको वहाँ पर डिपॉजिट कराना पड़ता है और ये आपको डेस्टिनेशन पे ही मिलेगा। ये कैबिन बैगेज और चेक इन बैगेज के बारे में इंफॉर्मेशन है, ये आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वो चीज़ है क्योंकि अभी कोविड का टाइम चल रहा है, तो इसलिए फ्लाइट में जो चेक इन है उसके लिए क्या प्रोसेस है और फ्लाइट में क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है उसके बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है। इसके बाद में ये कैंसिलेशन फीस के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है कि आपको कितना फीस होगा और ये आपको क्या क्या डिस्काउंट डील हैं और वो सारी चीज़ें आपको बताई जाती हैं। जब ये सारी इन्फॉर्मेशन वेरीफाई कर लें उसके बाद में आपको ये देखना है कि अगर आपको कोई ट्रिप के लिए कोई इंश्योरेंस लेना है तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करके टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ के अंदर पर पर्सन ये सिक्योर my trip insurance ले सकते हैं। अगर नहीं चाहिए तो आप नो करके आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक डोनेटिंग का ऑप्शन है, डोनेट करना चाहते हैं तो ठीक है कोविड के लिए, अगर नहीं करना चाहते तो आप इसको अनटिक कर दें। अभी देखिए यहाँ पे आपको नेक्स्ट विंडो में आपको Traveller का नाम डालना होगा। जैसे कि यहाँ पे मेरा नाम अमित सक्सेना है तो यहाँ पे मेरा नाम ऑलरेडी है, मेरा नाम, मेरा मेल आईडी, फ़ोन नंबर, ये सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है। ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो होगी अगर आपने रजिस्टर कर रखा है ऑलरेडी इस ऐप पर। अगर रजिस्टर नहीं कर रखा तो आपको यहाँ पर अपना अकाउंट बनाना होगा और आपको अपनी इन्फॉर्मेशन देनी होगी। इसके बाद में अब यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करें कि यहाँ पे आपको वेब चेक इन भी करना कंपलसरी है। वेब चेक इन मतलब अब आपको बोर्डिंग पास भी प्रिंट आउट निकालना जरूरी है, इसलिए आपको सीट बुक करनी होगी। यहाँ पर सीट बुक करने के लिए आप देखेंगे कि पेड ऑप्शंस होते हैं और फ्री ऑप्शंस भी होते हैं। जो ग्रीन दिखा रखा है यहाँ पे फ्री ऑप्शंस हैं और पेड ऑप्शंस में आपको दो अलग अलग ऑप्शंस हैं। आप जिस सीट को चाहते हैं बुक करना उस पर क्लिक कर दें, सेलेक्ट कर लें। ग्रीन वाला मतलब फ्री सीट, अगर आप वो बुक करना चाहते हैं तो आप उस पर टिक कर देंगे तो आपकी वो सीट बुक हो जाएगी। नीचे सबसे नीचे देखेंगे तो आप यहाँ पर आपको फ्लाइट की प्राइस शो हो रही होगी। ये करने के बाद में आप प्राइस डिटेल का जो वेरिफिकेशन है वो देख सकते हैं।
और उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट में अगर आपको कोई मील चाहिए जो कि आपको फ़्लाइट के अंदर चाहिए तो आप यहाँ पर वो मील सेलेक्ट कर सकते हैं, वेज नॉन वेज। और अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इस ऑप्शन को छोड़ छोड़ सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। ये सारा अमाउंट आपके फ़्लाइट के टिकट में ऐड होता जाएगा। अब यहाँ पे आपको रिव्यू करें आपके फूड का, जो आपने फूड लिया है वो रिव्यू करने के बाद में आप जब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो पेमेंट का ऑप्शन आता है। आपको जो भी तरीके से पेमेंट करना है, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, ईएमआई से, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से, आप वो ऑप्शन सेलेक्ट करके इजीली पेमेंट कर सकते हैं और इसके बाद में आपका टिकट बुक हो जाएगा। अब जैसे कि मेरे मैंने यहाँ पे नेट बैंकिंग चूज़ किया है तो ये मेरे को नेट बैंकिंग की इन्फॉर्मेशन डालनी होगी। आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट चूज़ किया है मैंने तो उसकी इन्फॉर्मेशन डालकर आगे बढ़ सकता हूँ। और अब देखिए, अगर आपको फेयर जो दे रखा है उसका ब्रेकअप देखना है तो आप नीचे इस पर क्लिक कर सकते हैं, आपको पूरा फेयर का ब्रेकअप मिल जाएगा। जो भी आपने चूज़ किया अब तक, मील्स या कोई भी सीट का एडिशनल चार्जेस है तो वो ऑप्शंस आपको देख सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों ये एक तरीका था जिसकी हेल्प से आप बड़े इजीली Online टिकट बुक कर सकते हैं और यात्रा कर सकते हैं। कोविड के टाइम पे थोड़े बहुत रूल्स चेंज हो गए हैं, तो अभी ये टेम्प्रेरी रूल्स हैं। हो सकता है कि जब ये वीडियो आप आज से एक साल बाद देखें और कोविड ना हो तो उस टाइम पे इस ऐप में कुछ चेंजेस हो चुके हों, तो ये चीज़ ध्यान रखें। ये आज की डेट में ऑप्शंस आपको चूज़ करने ज़रूरी होते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में किसी भी तरीके का कोई कन्फ्यूजन है तो आप प्लीज़ मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, बाय बाय।